पश्कार दोस्तो मैं डॉक्टर निखिल आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है मेरे यूटूग चैनल पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे चर्बी की गाठ की प्रॉब्लम्स के बारे में जिसे हम मेडिकल टर्म भासा में लाइपोमा भी कहते हैं यहां हमारी बॉडि के एक्स्टरनल पार्ट में होता है और किसी भी पार्ट में यहां सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलता है दोस्तो यहां हमारे हैंट्स यानि की हातों में हो जाता है या हमारे पेट में हो जाता है या हमारे बैक साइट में हो जाता है या हमारे जांगो में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है पिंडिलियों में या हो जाता है और कई बार हमने देखा है कि यहाँ जबडों में भी हो जाता है और यहाँ कई कारणों की वज़े से हमारी बॉ को मिलती है yeast tube में blockage बगेरा हो जाते हैं हमनेदेखा हार्मों इन्व बैलेंस के कारण यह सारी problem से हमें देखने को मिलती है और चर्बी कीगाइट की problems भी हमें देखने को मिलती है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप कैसी होमोपेटिक मेडिसिन बताने जा रहा हूं जो ओनली फॉर चर्बी की गांट में यूज की जाती है इसके मेडिकल प्रैक्टिस में काफी अच्छे रिजल्स हमें देखने को मिले हैं यदि आपको चर्बी की गांट है या आपको गायनों को मेस्टिया है या आपके फ्ल चर्बी की गांट में बहुत ही जादा मायने रखता है और जब भी आप कोई भी मैडिसिन यूज करो तो दो से तीन मैडिसिन आप यूज करें जादा मैडिसिन एक साथ आपको यूज नहीं करनी है और जो मैं डोज में आपको बताने वाला हूं उसी डोज में यदि आप म शुरू करते हैं यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रेट करेंगे बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ वेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेश करके रखें ताकि सभी लेटेशन मैडिसन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो बात करेंगे लाइपोमा याने की चरबी की गांट की पॉब्लम्स के बारे में दोस्तो यह हमारे वाड़ी के किसी भी पार्ट में हो जाती है कई वैक्ति में हमने देखा है कि जो गांट ह हमें किस तरह की गांटे हमें देखने को मिलेगी तो कौन-कौन सी मैडिसिन हमें यूज करनी चाहिए पहले नंबर पे आता है दोस्तो कैलकेरिया कार्व कैलकेरिया कार्व बहुत ही अच्छा काम करती है जब भी प्रेशेंट्स बहुत जदा ओवीज होता है यानि की मूट कि धर घूम जाती है तो उसकार्व के लीजाती है और उसकार्ण में केलकेरिया कार्व तुन हंडेड़ पोटेंसिक में यूज की जाती है दिन में एक बार ही आपको सुपाखाली पे टंग डोस जीव में आपको लेना है और जो एक बार आपने स्टार्ड किया तो चालिस स साथ दिन तक इस medicine को आपको regular लेना है उसके बाद दो मेहने का गैफ करना है गैफ करने के बाद यदि थोड़ी बहुत यदि गांठ बच जाती है तभी आप इस medicine का repetition करें अनिथा medicine repetition करने की आवशक्ता आपको बिल्कुल भी नहीं होगी यहां प्राब्लम्स आपकी ठीक हो जाएगी वीडियो के लाश्ट में नो सूर्ट के वारे में जानकारी में आपको दूंगा यदि वह आपने यूज कर लिया तो प्राब्लम्स आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी दूसरे नमबर पे आती है दोस्तो केलकिरिया फलोर 200X केलकिरिया फलोर 200X में लेना है पॉटेंसी के फ़र्म में अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं दोस्त हमारी जब भी यह जो गाठे होती है वह हार्ड हो जाती है फत्तर जैसी हो जाती है उसे आप टच करें तो हलकी फत्तर जैसी आपको hard आपको देखने को मिलेगी, और यहाँ गाठे जो होती है, वडी के किसी भी पार्ट में हो जाती है, चाहे male हो चाहे female हो, दोनों में इस medicine का use किया जाता है, चाहे आपको गाने को Mestia में गाठ हो गई हो, या फिर breast में गाठ हो गई हो, या फिर hands तो एक्स में चार गोली सुबा चार गोली दो फैर में चार गोली रात में तीन महने कंटिनी दिया आप इसे लेते हैं तो आपकी जो गाठ होती है बहाँ पूरी तरह से डिजॉल्व हो जाती है दीरे दीरे करके यहां घुल जाती है इसके काफी अच्छे रिजल्स हमें अच्छा काम करती है दोस्तों यहां जो गठाने होती है वहां नॉन कैंसिरियस होती है यहां किसी भी प्रकार का कैंसर नहीं होता है यहां जो ओनली फॉर चरवी की गांट होती है और यह जो चरवी की गांट होती है इसमें कई वार हमें हलका हलका दर्द भी देखने को मिल और यहां मेल और फिमेल दोनों में बहुत ही अच्छा काम करती है जब भी वैक्ति के अंदर हार्मोन इन्वैलेंस हो जाते हैं जिसके कारण गाइनोको मेस्टिया हो जाता है या ब्रेस्ट में ट्यूवर हो जाता है या फ्लूबिन टूप में ब्लॉकिज वगेरा आजाते है या ओविरंसिस्ट की पावलम हो जाती है या जबडों में गठाने बगेरा होने लगती है तो उसमें कुनियम में बहुत ही अच्छा काम करती है कुनियम में 200 पोटेंसी में दिन में एक ही वार लेना है इसमें दो बार आपको नहीं लेना है इस बात का विसे ध्यान रखना है और दो से तीन मेंने इस मेडिसिन को रेगुलर लेना है यदि आप लेते हैं तो पिंच चुगने जैसा यदि गाठ में हलका फुल का दर्द भी है तो वहावी ठीक हो जाएगा और जो गठाने है वह आटोमेटिक धीरे-धीरे करके डिजॉल्व होने लगेगी चोहते न चैक्ती बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं कि गठाने वन गई है यह तो नहीं है जबकि यहां नौन-कैंसिरेस होती है और गठाने यदि जबडों के आसपास हो गई है ब्रेस्ट में हो गई है तो हेकला लावा 3X में या 12X में आप यूज़ कर सकते हैं 12X में दो-द केरिया फॉस के रिजल्ट्स हमें काफी अच्छे देखने को मिले हैं जो भी वैक्ती बहुत ज़्यादा नौन-वेज बगेरा का यूज़ करता है और फैटी चीज बहुत ही ज़्यादा खाता है और फैट के डिपॉजिट धीरे-धीरे करके वाड़े के अंदर होने लगत है तो उसमें केला करीया को सबमने देखने करनी है मैं चार गोली सुबाट दोफैर में मीठी चूज के खाना ए उस मेडिसिन कु कंटिन्ईयू आपको तीम मेहने लेना है तीन महने के अंदर यहां जो अपकी गाठान है वहाँ दीरे-दीरे करके पूरी तरह से dissolve हो जाएगी दोस्तों लास्ट में एक medicine में आपको बताने जा रहा हूं वो medicine यदि साथ में आप लेते हैं तो आपकी problem जो है बहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाती है आपको थूजा medicine लेकी आनी है और यहाँ आपको बनेंपोटेंसी में लेकी आनी है और इस medicine को खाली पेट चारवूं टंग डोस लेना है 15 दिन में एक ही वार लेंगे बार बार रिपीटेशन नहीं करना है कई वार आप बार बार रिपीटेशन करते हैं तो medicine काम करना बंद कर देती है तो महीं सब 15 दिन में एक बार medicine ले तीन महने continue करे इसके बाद medicine लेने की और शक अब कर रहा है तो उन्हें चरवी वाली चीज नहीं खाना है जैसे नौन बेज का यूज आपको बिल्कुल भी नहीं करना है जिससे हमारी बॉड़ी में जाद्या मात्रा में फेट डपॉजिट होता है उससे हमें यूज नहीं करना है वस इतनी वाद का आपको विसे दिया रखना है यह जो मैडसिन है आपकी गांट को पूरी तरह से डिजॉल्व कर देगी यदि आप किसी डिसीज से सफर कर रहा है तो आप ओनलाइन कंसल्ट एंसी भी ले सकते हैं किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है या कोई कोश्चन आप पूछना चाहते हैं रात्री 9 वज इतना ही कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैन जै भारत बंदे मात्रव